आज हम बनाएंगे फिश फ्राइग लिया है रोहू मचली उसे अच्छे से धोल लिया है दो पानी से अब उसे रखेंगे मैरिनेट करने के लिए मैरिनेट करने के लिए हम उसमें पहले डालेंगे थोड़ा सा नमक एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी फिर अच्छी तरह तरीके से मिक्स करेंगे उसे हर एक फिश में नमक और हल्दी लगने चाहिए और फिर उसे ढख कर आदे गंटे के लिए छोड़ देंगे इस्टिक पैन में हमने पहले सी तील गरम करकर रखा हुआ है तील गरम होने के बाद उसमें फिश डालेंगे वन बय वन फिश को दोनों साइट से फ्राइ करते हैं मेडियम फ्लेम में इसको अब पलट कर दूसरे साइट से पकने देते हैं फिश को डिफ फ्राइ करना है क्योंकि इसे हमें फिश फ्राइ ही खाना है तो इसे अच्छे से पकने देते हैं चारों तरफ से 10 मिनिट बाद फिश तयारे खाने के लिए थैंक्स पर वाचिंग